Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं केस आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, उस केस का नाम है commissioner of income tax versus VAANI estate private limited. Case 4 April 2019 को डिसाइड हुआ। ये केस Assessment Year 14-15 से रिलेटेड है और चार सौ उनतीस I T R page number 64 पे रिपोर्ट हुआ। इस केस के अंदर जो मैटर है वो सेक्शन छप्पन दो क्लॉज सेवन बी का है। इस केस के फैक्ट्स इस तरीके से हैं। इस केस में एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी, उसके दो शेयर होल्डर थे, हस्बैंड वाइफ। हस्बैंड की डेथ हो गई, हस्बैंड के पास भी पाँच हज़ार शेयर्स थे और वाइफ के पास भी पाँच हज़ार शेयर्स थे। जो हस्बैंड के शेयर्स थे वो डॉटर को ट्रांसफ़र कर दिए गए। बाद में कंपनी के अंदर एक प्रॉपर्टी खरीदनी थी करीबन साढ़े तेईस करोड़ रुपए की, इसलिए जो वाइफ थी उसने करीबन साढ़े तेईस करोड़ रुपए जो है वो कंपनी के अंदर पैसा डाला और उसको कंपनी ने दस हज़ार एक सौ शेयर अलॉट किए। शेयर दस रुपये का था और इतना ज़्यादा प्रीमियम पर इशू किए गए कि करीबन जो प्रीमियम का अमाउंट था वो तेईस करोड़ के करीब प्रीमियम का अमाउंट था। कहने का तात्पर्य ये है कि जो शेयर्स इशू किए गए थे वो बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा पे किए गए थे। सेक्शन छप्पन सब सेक्शन दो क्लॉज सेवन भी ये कहता है कि जब कभी भी शेयर्स बुक वैल्यू से ज़्यादा पे इशू किए जाएंगे तो शेयर्स की FAIR MARKET VALUE देखनी होगी, और यदि ये जिस प्राइस पर शेयर्स इशू किए गए हैं यदि वो FAIR MARKET VALUE से ज़्यादा है तो जितना भी अमाउंट ज़्यादा है वो कंपनी के हाथ में टैक्सेबल होगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के हेड के अंदर। अब बात ये, ये आती है कि FAIR MARKET VALUE कैसे निकाली जाएगी। FAIR MARKET VALUE निकालने के जो तरीके हैं वो दो तरीके हैं। एक तो यह है कि जो FAIR MARKET VALUE है या तो वो बुक वैल्यू मानी जाएगी, और यदि बुक वैल्यू नहीं होगी तो असेसी के पास ऑप्शन है कि वो डिस्काउंटेड कैश फ्लो मेथड से अपने शेयर का वैल्यूएशन कर सकता है, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से सर्टिफिकेट लेकर के। अब वो रजिस्टर्ड वैल्यूअर से लेना होता है। बहरहाल इस केस में असेसी ने कोई अपना वैल्यूएशन नहीं कराया था और साढ़े तेईस करोड़ के प्रीमियम पे जो है वो शेयर्स इशू किए थे। जब असेसिंग ऑफिसर साहब ये असेसमेंट कर रहे थे तो उन्होंने सेक्शन छप्पन सब सेक्शन दो क्लॉज सेवन बी की प्लेन रीडिंग से जितना भी अमाउंट प्रीमियम का था उसको कंपनी के हाथ में टैक्सेबल कर दिया। असेसी ने ये प्ली दी कि इस केस में सेक्शन छप्पन सब सेक्शन दो क्लॉज सेवन बी जो लाया गया वो इसलिए नहीं लगना चाहिए क्योंकि सेक्शन छप्पन सब सेक्शन दो क्लॉज सेवन बी को लाने का मकसद ये था कि गवर्नमेंट ब्लैक मनी के इंट्रोडक्शन को कंपनीज में रोकना चाहती थी। यहाँ पे असेसी का कोई भी ऐसा मकसद नहीं था कि वो ब्लैक मनी को कंपनी में इंट्रोड्यूस करना चाहता था। जो भी कंपनी के शेयर की वैल्यू बढ़ी शेयर्स को प्रीमियम पर इशू करने से, उसका बेनिफिट किसी और को नहीं हो रहा था, खाली डॉटर को हो रहा था, क्योंकि उसके पास पाँच हज़ार शेयर थे और वाइफ के पास पाँच हज़ार शेयर थे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस केस में असेसी ने ये प्ली दी कि section 56 sub section 2 clause 7 भी नहीं लगना चाहिए, लेकिन ईओ साहब ने बात नहीं मानी, सारे प्रीमियम का अमाउंट का एडिशन कर दिया। असेसी जो है वो सीआईटी अपील साहब के पास गया। सीआईटी अपील साहब ने जैसा कि होता है बिना किसी सुनवाई के असेसी का एडिशन कर दिया। कहने का मतलब वो असेसी की बात से सहमत नहीं थे। जब मैटर आईटीएटी के पास गया तो जैसा कि हम देखते हैं कि आईटीएटी जो है वो असेसी की बात सुनती है। आईटीएटी ने ये कहा कि ये जो सेक्शन 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 7 भी लाया गया था, इसके लाने का मकसद ये था कि कंपनीज में, क्लोजली हेल्ड कंपनीज में ब्लैक मनी के आने को रोका जा सके। और जब ये सेक्शन लाया गया था तो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने ये बात पार्लियामेंट में अपनी बजट स्पीच के दौरान जो है वो कही थी। तो आईटीएटी ने सुप्रीम कोर्ट के बहुत इंपॉर्टेंट केस का हवाला देते हुए कहा कि इसका नाम है Allied Motors Private Limited versus CIT and this case has been reported in 224 ITR page number 677। और इस केस में ये कहा गया कि यदि कोई बजट स्पीच के अंदर फाइनेंस मिनिस्टर साहब कोई बात कहते हैं तो उस स्पीच को उस कानून को इंटरप्रिटेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और दूसरी बात जो है वो आईटीएटी ने बहुत बढ़िया ये कही कि जो सेक्शन 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 7 बी है वो एक लीगल फिक्शन है, और जब भी कोई लीगल फिक्शन होता है तो उसका खाली लिमिटेड यूज़ होना चाहिए। लिमिटेड यूज़ का मतलब इस केस में ये था कि खाली ब्लैक मनी को टेस्ट करने के लिए होना चाहिए, हर केस में प्लेनली जो है वो लीगल फिक्शन जो है वो नहीं लगाया जा सकता। इसलिए जो है आईटीएटी ने इस केस का फैसला जो है वो असेसी के फेवर में दे दिया और सारी की सारी एडिशन को डिलीट कर दिया। बाद में डिपार्टमेंट जो है वो Madras HIGH COURT में गया। जब ये मैटर Madras HIGH COURT में चल रहा था तो Madras HIGH COURT में असेसी ने एक ये प्ली दी कि साहब जो असेसिंग ऑफिसर साहब थे उन्होंने FAIR MARKET VALUATION नहीं कराया, इसलिए जो है आ, क्या कहते हैं सेक्शन 56 सब सेक्शन 2 क्लॉज 7 भी नहीं लगना चाहिए। और असेसी ने एक और बात कही कि हम जो है वो सीबीडीटी के पास जाएँगे और क्लैरिफिकेशन भी मांगेंगे। तो हाई कोर्ट ने जो है वो जीते जिताए केस के असेसी को, असेसी की इन दो बातों पर इस केस को एओ साहब के पास दोबारा रिमांड बैक कर दिया कि जाओ उनसे फेयर मार्केट वैल्यूएशन करा लो। जहाँ तक असेसी आईटीएटी में ये मैटर अपने केस को निकाल के ला चुका था, वहाँ पे असेसी को दोबारा जो है वो एओ साहब के पास जाना पड़ा और Madras HIGH COURT ने ये केस जो है आ, वो एओ को रिवर्ट बैक कर दिया। तो कहने का मतलब ये था कि जो भी असेसी ने लड़ाई लड़ी आईटीएटी तक, वो उसको दोबारा एओ साहब के पास ले आई और अब ये मैटर जो है दोबारा असेसिंग ऑफिसर साहब के पास है। फ्रेंड्स, इस केस को डिस्कस करने का जो मेन लॉजिक है वो ये है कि डिपार्टमेंट जब भी असेसमेंट करता है तो वो खाली टेक्निकल वर्ड्स पे जाता है, वो इंटेंशन नहीं देखता कि वो सेक्शन किस लिए लाए गए। Section 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 7 भी इतना हार्ड सेक्शन है, यदि ये इस केस में लगा दिया जाए तो पहले तो कंपनी साढ़े तेईस करोड़ रुपए पे जो कि एक जेन्युइन इन्वेस्टमेंट है असेसी की, उस पर टैक्स ले लेगी और बाद में जब ये प्रॉपर्टी बिकेगी तो जब उसको देना पड़ेगा। तो साढ़े तेईस करोड़ रुपए पे खाली एक इन्वेस्टमेंट करने पे यदि थर्टी परसेंट टैक्स असेसी को देना पड़ेगा तो फिर तो इस देश में शायद व्यापार करना ही मुश्किल हो जाएगा और इन्वेस्टमेंट्स को बड़ी चोट लगेगी। क्योंकि सेक्शन 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 7 भी ये कहती है कि खाली जो रेजिडेंट से जो पैसा आता है कंपनी के अंदर, खाली उसी पे सेक्शन 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 7 भी लगता है। तो ये सेक्शन जितनी भी डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके लिए बड़ा हानिकारक है और इसको गवर्नमेंट को जरूर रिव्यू करना चाहिए। Friends, I am once again repeating the name of the case because this case is very important for understanding the provisions of section 56 subsection 2 clause 7b. The name of the case is Commissioner of Income Tax versus VAANI Estate Private Limited, and this case has been reported in 429 ITR page number 64. Friends, I hope that, uh, you will, uh, like this deliberation of the case and it will help you in dealing, uh, with the cases under section 56 subsection 2 clause 7b. Thank you, friends.